हेलो एवरीवन, जय श्री गणेश। वो मायूस से नज़र आ रहे हैं, चीज़ों को देख ही गलत तरीके से रहे हैं। रिश्ता जो अब भी सुधर सकता है वो ना देखकर जो गलतियां उन्होंने की है उस पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। वो बहुत सोच रहे हैं, सोच सोच के दिल को दुखी करते जा रहे हैं। उन्हें अकेले रहने का दिल कर रहा है, जैसे प्यार से उनका ट्रस्ट ही हट गया हो। वो आपको सबसे छुपा कर अपने पास रखना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आप से बात हो जाए, चीज़ें पहले जैसी हो जाएं। आप दोनों ने रिश्ते को कितना निभाने की कोशिश की है, इस चीज़ का एहसास है उनको। उन्हें लगता है आप दोनों को फिनेंशियली स्टेबल होना चाहिए। वो आपको अपनी बातें बताना चाहते हैं, वो क्या फील करते हैं समझाना चाहते हैं। वो नहीं समझ पा रहे कि आप दोनों के बीच ये दूरियां कैसे आ गई। वो बिल्कुल भी अपने इमोशंस को रोक नहीं पा रहे हैं। वो सबसे आपकी बातें कर रहे हैं। उनका यही मानना है कि आप उनकी बातें मानें। उन्हें लगता है कि थोड़ी गलती आपकी भी थी जो मैटर हुआ है उसमें।
उन्होंने हमेशा आपको बहुत प्यार किया है। आप उन्हें उनके लिए ऐसे इंसान रहे हो जिनके वो हमेशा दीवाने बने रह सकते हैं। आप उन्हें इस कदर पसंद हो, उन्हें लगता है अब आप अपना उतना ध्यान नहीं रखते जितना आप पहले रखते थे, जिससे आप दोनों के बीच का अट्रैक्शन ख़त्म होता जा रहा है। आप अब आपको देखकर वो उतना एक्साइटेड नहीं होते जितना वो हमेशा होते थे। डलनेस आ गई है दोनों के बीच। वो आपसे चीज़ों को छुपाते थे, इस बात को वो एक्सेप्ट करते हैं, पर वो झूठ आपको हर्ट करने के लिए नहीं, आपको हर्ट ना हो इसीलिए छुपाते थे। वो बुरा नहीं चाहते आपका। उन्होंने आपसे कभी इतना प्यार किया है कि वो जैसे भी झूठे हो गए हों, वो आपसे अलग नहीं हो सकते। वो जैसे भी हैं उन्हें आप एक्सेप्ट कर लो, क्योंकि वो आपके बिना रह नहीं पाते। वो आपसे अपने दिल की बात शेयर करना चाहते हैं। वो चाहते हैं जो भी हुआ वो आप दोनों के रिश्ते का नाम नहीं मिला, नाम नहीं मिला इसीलिए प्रॉब्लम हो रही है। वो डर गए हैं कहीं आप उनसे सच में अलग ना हो जाओ, इसलिए वो आपको शादी के लिए प्रपोज करेंगे। वो चाहते हैं आप दोनों शादी कर लो, रिश्ते को आगे बढ़ाओ ना कि यूं अलग हो जाओ।
उनके थॉट्स बदल रहे हैं आपके लिए। वो आपके बारे में इतना सोचते हैं कि वो हर पल दिमाग में आपको लेकर आपसे बातें करते हैं। कभी वो खुद की गलती निकालते हैं, कभी वो आपको ब्लेम करते हैं, कभी कॉल कर लूं <clears throat> सोचते हैं तो कभी खुद को समझाते हैं। आप ही आप उनके दिमाग में चल रहे हो। वो <clears throat> आपको लेकर बहुत तड़प रहे हैं। उनके दिल में आग सी लगी हुई है आपको पाने की। इतनी दूरियां <clears throat> उन्हें सहन नहीं होती। आप आदत बन चुके हो उनकी, इसलिए अब अलग होकर उन्हें खुद की फिजिकल नीड्स को बहुत कंट्रोल करना पड़ रहा है। आपके साथ बीते हर मोमेंट उन्हें बहुत तड़पा रहे हैं। वो आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। और प्यार का जो दूसरा साइड होता है, जिसमें बुरी तरीके से किसी को मिस करके खुद को दुखी करते हैं, वो हो रहा है उनके साथ। Thank you so much. जय श्री गणेश।